तो हेलो एन वेलकम दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं FIIs और DIs के बारे में तो दोस्तों इस वीडियो में हम यह देखेंगे कि जो FIIs और DIs होते हैं यह जनली क्या होते हैं और कौन होते हैं और जो हमाय समय रोज डेली बेसिस में FIIs का डेटा आता है उसे जनली हम कैसे स्टेडी करना चाहिए और यह डेटा हमें जनली क्या बताता है यह सब सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं तो आगर हम मार्केट में किसी भी तरीके से जुड़े हुए हैं हम चाहे ETF में निवेस करते हो यह पर Direct Stock में निवेस करते हो यह फिर Mutual Fund के थूर निवेस करते हो तो हमें इन चोटी चोटी बातों का पता होना चाहिए कि इस सब चीज़े कैसे काम करती है दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जो सब्सक्राइब कर दीजे इससे आपको हमाया चैनल से लेटेस वीडियो सबसे पहले मिलते रहेंगे तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं जो ये FII और DIA होते हैं तो जनली ये कौन होते हैं तो सबसे पहले समझ लेते हैं दोस्तो इन ही को जो अपना fund generally खुद manage करते हैं तो retail investor तो आपको खेर पता ही होगा तो चलिए अब बात कर लेते हैं institutional investors में जो दो तरह के लोग आते हैं FIIs और DIs इसे समझ लेते हैं तो institutional investor में दो तरह के ही लोग आते हैं FIIs और DIs और जिसमें की FII का full farm होता है foreign institutional investor वह ही DIA का full farm होता है domestic institutional investor तो सबसे पहले बात कर लेते हैं FII की तो दोस्तो अगर हम FII का example दे के आपको समझाने की कोशिस करें तो इसे हम ऐसे समझाते हैं दोस्तो for example माल लेते हैं USA में कोई एक insurance company है या investment bank है या mutual fund house है जो USA में ही registered है अगर वो insurance company या bank इंडिया के stock market में निवेस करती है तो ऐसा investment foreign institutional investment कहलाएगा वो महीं पात की जाए DIA की case की तो ठीक इसका उल्टा कह सकते हैं कि for example अगर इंडिया की कोई company है insurance company है या फिर bank है या mutual fund house है अगर इंडिया का ही कोई investment bank अगर अपने ही इंडिया में कोई stock में निवेस करता है तो ऐसे में यह जो investment कहलाएगा तो वो domestic institutional investment कहलाएगा यानि खुद की country में निवेस करना इस तरह से DIAIS कहलाता है और यह तो I hope आपको समझ में आ गया होगा जो FIAs और DIAs में क्या difference होता है और यह कौन होते हैं तो चलिए अब बात करते हैं जो daily basis का data होता है उसे आप कैसे निकाल सकते हैं Google में जाके तो सबसे पहले से इन समझ लेते हैं Google में आपको simply money control टाइप परना होगा आपको जो daily basis पे FIAs और DIAs का data जारी होता है उसे आप simply check करने के लिए आपको Google पे money control की website सर्च करनी है जो पहली website आएगी money control की उस पे simply tap कर देना है तो यह दोस्तो money control का home page है आप यहाँ पे market वाले section में जाएंगे तो आपको दूसरी वाली line में नीचे से चोथी line में FIA and DIA की activity देखने को मिल जाएगी उस पे simply आपको tap कर देना है तो जैसे कि हमने आप पे tap कर दिया है और यह आपके सामने FIAs और DIAs की पूरा data आपके सामने आ चुका है बहुत ही अच्छे तरीके से तो आप यहाँ देख पा रहोंगे यहाँ पे आपको cash और future and option में पूरा आपको data देखने को मिल जाता है पहली वाली जो line है यहाँ पे आप देख सकते है FIAs की line है और दूसरी जो side में है यहाँ पे आपको DIAs का data देखने को मिल जाता है और आप यहाँ date नीचे देख पा रहोंगे हर date का अलग है दोस्तों 10 माई पर अभी का data अभी इसमें नहीं आया क्योंकि market अभी live है पर करल का data आप यहाँ देख सकते है 9 माई का आप यहाँ देख सकते है यह यहाँ पे gross purchase है और यहाँ gross sale है कि FIAs ने कितना खरीदा और कितना बेचा है और उन दोनों का difference आप यहाँ पे इस वाइल लाइन में चेक कर सकते हैं net purchase या net sale में और यहाँ इसके side में आप DIAs का net gross purchase देख सकते हैं gross sale देख सकते हैं और फिर यहाँ पे net purchase and sale देख सकते हैं last while line में तो जैसे कि for example अगर हम बात करें 9 माई का तो आप यहाँ देख पा रहोंगे 9000 क्रोंड के उपर की खरीदारी की है FIIs ने और 7000 क्रोंड के उपर की sale की है कल के दिन और जो net purchase है वो 1922 क्रोंड का है क्योंकि दूस्तों खरीदा जादा है FIIs वालोंने और बेचा कम है तो इन दोनों का difference निकालेंगे तो positive में 9000 क्रोंड का खरीदारी की है कल के दिन FIIs वालोंने वहीं बात की जाए DIs वालोंने तो 7000 क्रोंड के उपर की खरीदारी की है DIs ने और वहीं sale की बात की जाए तो 6700 क्रोंड की उपर की विकवाली की है तो यहाँ पर अगर net purchase देखेंगे तो 404 क्रोंड का net purchase निकल के आता है इन दोनों के difference अगर चेक करेंगे तो जैसा कि खरीदारी जादा है X compared to विकवाली में तो खरीदारी में ग्रीन में आप यहाँ देख सकते है 404 क्रोंड का खरीदारी की है तो दोनों ही जगा पे कल खरीदारी अच्छी हुई है और आप यहाँ देख पा रहे होंगे पिछले कई दिनों से FIAE बुलिस है लगातार बाई कर रहा है और वहीं DIAE के बात की जा तो थोड़ा सा mix-up है कभी खरीदारी की है कभी विकवाली की है पर जिस दिन भी विकवाली की है तो उसके सामने FIAE वालोने बड़ी खरीदारी की है आप यहाँ देख पा रहे होंगे तो पिछले कई दिनों से FIAE में लगातार बड़ी खरीदारी हो रही है मार्केट भी वैसा response देता हो दिक रहा है इसे Nifty में चेक करेंगे तो देख रहा होंगे दोस्तों कि Nifty भी वैसे ही प्रपॉम कर रहा है क्योंकि FIAE लगातार बुलिस है लगातार खरीदारी कर रहा है तो हमें मार्केट में भी सेम देखने को मिल ला है पिछले 5 दिनों में आपको यहाँ लगातार यह तो हमने बात की cash की तो आपको future option में भी एक बार जोड़ डेटा चिक कर लेना चाहिए जो कि अगर पूरा डेटा आपको अगर जानना है तो FNO में भी आपको एक बार चिक कर लेना चाहिए और FNO में जाएंगे ना इंडेक्स और स्टॉक दोनों ही आप मंतली वेसिज में April, March और February आप यह से चेक कर सकते हैं तो जैसा कि आप इस समय स्क्रीन पर देख पा रहोंगे DII's ने March और April के महिने में बहुत जबज़स्त खरिदारी की है और Market को उपा ले जाने की पूरी कोसिस की है उसका साथ FII's ने भी दिया है, उसनों नों भी अच्छी खाजी खरिदारी की है दोनों ही जगा आप ग्रीन देख पा रहोंगे और दोनों FII's और DII's ने जम कर खरिदारी की है March और April के महिने में जिसका आप पूरा-पूरा impact देख सकते हैं पिशले दो मेनों में अच्छा-कासा बुलिस रहा है और FII's और DII's दोनों ने एक अच्छी खरिदारी की है दोनों ही बुलिस मोड में रहे हैं तो मार्केट भी हमारा उपर गया है तो अगर FII's और DII's दोनों ही लगातार बाइ कर रहोते हैं तो जातर चांस बन जाते हैं कि मार्केट उपर जाएगा और दोनों ही मार्केट को उपर लेने की कोशिस कर रहे हैं वहीं आप देख सकते हैं फरवरी, जनवरी और दिसंबर के टाइम में जो FII's थे उसमें लगातार बड़ी बिकवाली की है जिस वज़े से मार्केट थोड़ा डाउन भी था तो हाला कि अगर हम किसी पर्टिकुलर डे का अगर हम FII's और DIA data का analysis कर रहे हैं तो हमें पूरा 100% FII's और DIA data पे ही नहीं निर्भर रहना चाहिए हमें कुछ और भी data पे फोकस करना चाहिए लाइक, ग्लोबल मार्केट, PCR, इंडिया विक्स इन सब पे भी इस सब चीज़े बहुत धत्तक depend करती है और dollar क्या चला है और crude oil क्या चला है तो इस सब भी चीज़े बहुत धत्तक impact डालती है मार्केट कैसा perform करने वाला आनुरी टाइम में तो सिर्फ FIIs और DIs पे ही हम पूरा 100% से और नहीं हो सकते हैं इस पर bet नहीं कर सकते हैं तो हमें कुछ और data को भी साथ में analyze करना होता है खैर उनकी बात हम किसी और दिन किसी और वीडियो में करेंगे तो आज की वीडियो में हमने फिरहाल देख लिया है कि FIIs और DIs के data कैसे study करते हैं अगर किसी particular day FII और DIs दोनों ही buy करते हैं एक अच्छी खासी quantity में तो इससे एक अच्छा sentiment समझा जाता है market में market के लिए market अब यहां से उपर जा सकता है अगर लगतार FII और DIs खरीदारी कर रहे हैं कि दोनों ही market को उपर लाने के कुछ कर रहे हैं वहीं अगर कोई DII या FII बड़ी बिक्वाली कर रहा है तो भी लगतार बिक्वाली कर रहा है तो इसमें हम एक निसकस निगाल दखते हैं कि कोई जो FII है या DII है जो बिक्वाली कर रहा है वह market को नीचे ले जाने कोई से कर रहा है या फिर उसे ऐसा लगता है कि आने वाली टाइम में market नीचे जा सकता है तो यह था आज का वीडियो FII और DII के बारे में इस वीडियो में हमने generally सीखा FII और DII कौन होते हैं और इनका जो FII और DII का जो daily data होता है इसे हमें online कैसे निकालना होता है और इनका data generally हमें क्या बताता है और हम इससे क्या analysis कर सकते हैं आने वाले time के लिए तो I hope दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा तो अजर आपने वीडियो यहां तक देखा और वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को like और चैनल को subscribe परना बिलकुल भी मत भूलिएगा मिलते हैं next video में तब तक के लिए good bye